बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है तमाम स्टूडेंट्स ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। स्टूडेंट्स आज हम अपना इंग्लिश का Lecture नंबर 19 स्टार्ट करेंगे। इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे? रीडिंग। रोज़ की तरह हम सबसे पहले क्या करेंगे? रीडिंग। इसका आप सबसे पहले कौन सा पेज ओपन करेंगे? पेज नंबर 26। इंग्लिश बुक का पेज नंबर 26 ओपन करें। किसकी प्रैक्टिस करेंगे हम? फोनिक साउंड ई की। ई, ई का साउंड क्या है? ई ए ए ई ए ए एन एन। अब कैसे पढ़ेंगे इसको? ये देखें, ये फर्स्ट लाइन का फर्स्ट वर्ड देखें क्या लिखा हुआ है। ये पहला वर्ड क्या है? डी। डी का साउंड कैसे पढ़ते हैं हम? डी ड ड। तो कैसे पढ़ेंगे इसे हम? ड एन ड एन फ एन फ एन ह एन ह एन म एन म एन फ एन फ एन। दोबारा देखें कैसे पढ़ा हमने। ई का साउंड कैसे पढ़ते हैं? ए ए एन ड एन फ एन ह एन म एन फ एन। नेक्स्ट कैसे पढ़ेंगे? एफ। पहले एन था एंड पे, स्टार्ट में क्या था? ई, अब क्या है? पी। एफ एफ ड एप ड एप ह एप ह एप ख एप ख एप ल एप ल एप फ एप फ एप। समझ आ गई हमने एक ही साउंड के साथ इसको कैसे पढ़ना है। नेक्स्ट आप देखिए अपना राइटिंग पार्ट। राइटिंग पार्ट में हम सबसे पहले क्या करेंगे? अल्फ़ाबेट्स राइट डाउन करेंगे स्मॉल लेटर्स में। कहाँ से कहाँ तक? एम टू आर तक, ठीक है। स्मॉल लेटर्स में हम इसको राइट डाउन करेंगे। अब कैसे राइट डाउन करना है? आपकी नोटबुक के ऊपर ये बनी होती है ना लाइंस, असेसमेंट शीट के ऊपर भी 1 2 3 4। हमने देखना है अब एम हमने कितनी लाइंस पे लिखना है? दरमियान वाली 2 लाइंस पे। सबसे पहले क्या करेंगे? छोटा सा 1 बनाया दरमियान वाली 2 लाइंस में, इससे छोटा सा आपने नीचे से थोड़ा सा यूं रोल करते हुए नीचे ले आना है। फिर यहीं से स्टार्ट किया और रोल करते हुए नीचे थर्ड लाइन पे ले आना है, इसको थोड़ा सा कर्व कर देना है। क्या बना ये? एम। एम। एम के बाद क्या आएगा? एन। एन भी इसी तरह राइट डाउन करेंगे। छोटा सा आई जैसे ड्रॉ करते हैं ना, वन। वन आपने राइट डाउन किया दरमियान वाली टू लाइंस पे, उसी तरह आपने सेकंड लाइन के थोड़ा सा नीचे से स्टार्ट करना है और रोल करते हुए इसको ले आना है थर्ड लाइन तक और यहाँ से थोड़ा सा कर्व कर देना है। क्या बना? एम एन। ये आपको सेकंड लाइन के ऊपर थोड़ा सा स्पेस नज़र आ रही है ना, थोड़ा सा गैप नज़र आ रहा है, आपका भी इसी तरह गैप नज़र आना चाहिए, ठीक है। एन के बाद क्या आएगा? M N O. ओ कितनी लाइंस पे आएगा? दरमियान वाली टू लाइंस पे। एम एन ओ। ओ के बाद क्या आएगा? पी। पी कितनी लाइंस पे लिखेंगे? नीचे वाली थ्री लाइंस पे। सबसे पहले क्या करेंगे? वन बनाएंगे, ठीक है, ऐसा बना दिया। फिर सेकंड लाइन के थोड़ा सा नीचे से स्टार्ट करते हुए आप इसको रोल करेंगे और जहाँ से हमने स्टार्ट किया था वहीं पे ला के इसको मिला देंगे। ऊपर नीचे थोड़ा आपको गैप नज़र आ रहा है सेकंड और थर्ड लाइन के पास, इसी तरह आपका गैप होना चाहिए, ठीक है। पी के बाद M N O P Q. क्या करेंगे इसमें? सबसे पहले आपने यूं यहाँ से छोटा सा गोल सर्कल बनाया, ठीक है, उसको यूं बनाते हुए आपने नीचे थर्ड लाइन तक ले आना है। फिर यहाँ से थोड़ा सा फोर लाइन तक ले जाके, थर्ड लाइन तक ले जाके आपने फिनिश कर देना है। टच नहीं करना चाहिए थर्ड लाइन को, ठीक है। क्या बना ये? क्यू। क्यू के बाद क्या आएगा? मैंने आपको क्या बताया था, अगर आप लिखते वक्त भूल जाओ तो क्या करना है, स्टार्ट से पढ़ना शुरू कर देना है। M N O P Q. Q के बाद आर. वन राइट डाउन किया आपने, इसको थोड़ा सा नीचे से स्टार्ट करते हुए ऊपर ले गए ऐसे, R. Understand? M N O P Q R. अब नेक्स्ट स्टूडेंट है name and colour the pictures. ये मैंने पिक्चर्स पेस्ट की हुई है, नज़र आ रही है आपकी असेसमेंट शीट के ऊपर इसी तरह बनी हुई है ना, बनी हुई है ना। सबसे पहले किस चीज़ की पिक्चर बनी हुई है अपनी असेसमेंट शीट पे देखिए क्या बना हुआ है। टू बॉयज़ फाइट कर रहे हैं, तो फाइट करना क्या होता है? बैड होता है ना, बुरी बात होती है ना। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे? इनके नेम्स लिखेंगे। फाइट करना क्या है? बैड है ना, तो हम क्या लिखेंगे? बैड। कैसे लिखेंगे? बी। सबसे पहले क्या राइट डाउन करेंगे? बी। बी का साउंड क्या है? ब। ब।
बी के बाद एड, एड किसकी आवाज़ आ रही है? ए की। एड, ब add, B A D, bed, B A D. कैसे पढ़ेंगे? ब एड, ब एड। अब नेक्स्ट क्या बना हुआ नजर आ रहा है आपको? मैन। क्या है ये? मैन। अब सबसे पहले क्या राइट डाउन करेंगे हम? एम। अभी मैंने आपको एम राइट डाउन करना सिखाया ना, कैसे हमने आपने एम राइट डाउन करना है, उसी तरह आपने एम राइट डाउन किया। एन, अभी आपने रीडिंग किया ना, N, E N N, E N N, म एन, ठीक है, मैन। अब नेक्स्ट क्या बना हुआ है? बेड। बेड पहले था बेड, ब एड, ए का साउंड आ रहा था ना, अब है बेड, ब एड। किसका साउंड आ रहा है, किसकी आवाज़ आ रही है? ई की। तो क्या राइट डाउन करेंगे? ब, बी, ब, ब, ब एड, बी ई, ई ए, डी एड, ब एड,
ब एड। अब लास्ट पे देखें क्या बना हुआ है ये? मैप। मैप किसकी आवाज़ आ रही है? म एप, म म एम।
एम मैंने आपको अभी बताया कैसे राइट डाउन करने हैं। म एफ, किसकी आवाज़ आ रही है? एफ, ए, म एफ, ए पी एफ, म एफ।
अब दोबारा देखें, सबसे पहले मैंने क्या लिखा हुआ है? बी ए डी। कैसे पढ़ेंगे? ब add. Next M E N, म एन। आगे क्या है? बेड, बी ई डी, ब एड। आगे क्या है? नेक्स्ट क्या है? लास्ट वाला मैप, एम ए पी, म एफ। अंडरस्टैंड? समझ आ गई आपको ये कैसे लिखते हैं? नेक्स्ट स्टूडेंट है join each word with the picture. ये वर्ड लिखे हुए हैं और ये पिक्चर्स मैंने पेस्ट किए हैं। आपकी असेसमेंट शीट पे बिल्कुल ऐसे बना हुआ है ना। अब हमने पिक्चर्स को देख देख के उनको अंडरस्टैंड करके उनको वर्ड्स के साथ मैच कर देना है, ठीक है। सबसे पहले क्या बना हुआ है? बैगर, ठीक है। क्या कर रहा है वो? बैगिंग कर रहा है। तो इसमें से कहाँ लिखा हुआ है? ब एग, ब ब। फर्स्ट देखें किसकी आवाज़ आ रही है? ब, ब की आवाज़ आ रही है? नो, ब ब एग। तो किसके साथ में लाएंगे हम इसको?
बैग के साथ। ब एग, ब एग।
अब नेक्स्ट देखिए ये क्या है?
डेड, डेड, ड एड, ड एड। साउंड आ रहा है पी का साउंड, फ। ये क्या है? ड एड। तो किसके साथ मैच करेंगे? ड एड, ड एड। लास्ट पे देखें क्या बना हुआ है, ये तो सबको पता होगा ना ये क्या बना हुआ है? पेन, फ एन, फ एन। पी का साउंड आ रहा है ना, फ एन, फ एन। अंडरस्टैंड? फर्स्ट पिक्चर क्या थी? ब एग, ड एड, फ एन। अब नेक्स्ट देखिए फिल इन दी ब्लैंक, हमने फिल करनी है ये, ठीक है। एम के बाद ए बी सी पढ़ पढ़ के आपने ये फिल करनी है। एम के बाद क्या आता है? आज हमने ये लिखा है। एम के बाद क्या आता है? एन।
सबसे पहले क्या लिखेंगे? कैपिटल एन। ऊपर वाली थ्री लाइंस पे वन बनाया, दूसरा वन आपने थोड़ा सा तिरछा करके थर्ड लाइन तक ले आना है, फिर इसी लाइन को उठा के आपने स्ट्रेट वन की तरह ऊपर ले जाना है। क्या बनाइए? एन। इसके साथ क्या लिखेंगे? स्मॉल एन। वन बनाया दरमियान वाली टू लाइंस पे, ये मैंने आपको लिखना आज सिखाया है ना। फिर सेकंड लाइन के थोड़ा सा नीचे से स्टार्ट करना है और रोल करते हुए एंड से कर्व कर देना है। एम एन, एन के बाद क्या आता है? ओ। ओ ऑलरेडी लिखा हुआ है। ओ के बाद पी, पी। वन बनाया, ऊपर से स्टार्ट किया और रोल करते हुए सेकंड लाइन से इसको यूं मिला दिया। पी, स्मॉल पी कैसे लिखना है? वन बनाया। अब आपने सेकंड लाइन के थोड़ा सा नीचे से स्टार्ट किया और रोल करते हुए जहाँ से स्टार्ट किया था वहीं पे फिनिश कर देना है। पी, ओ, पी। पी के बाद क्यू, क्यू मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है। क्यू के बाद लास्ट पे क्या आएगा? आर। वन बनाया, यहाँ से आपने रोल करते हुए इसको सेकंड लाइन से मैच करना है और फिर सीधा यूं नीचे तक ले आना है। क्या बनाइए? आर, आर। स्मॉल आर कैसे लिखना है? वन बनाया, इसको थोड़ा सा वन से थोड़ा सा नीचे से सेकंड लाइन से स्टार्ट करते हुए रोल कर दिया। R, M, N, O, P, Q, R.
समझ आ गई फिल इन द ब्लैंक्स आपने कैसे फिल करनी है। अब नेक्स्ट आपकी असेसमेंट शीट पे है डिक्टेशन। आज हमने कहाँ तक, अ, अ, स्मॉल लेटर्स में एबीसी लिखी है? एम टू आर तक लिखी है ना। मैं एम टू आर तक वर्ड्स बोलूँगी, आपने जल्दी से अपनी असेसमेंट शीट पे राइट डाउन कर लेने हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या लिखेंगे आप? फोर वर्ड्स राइट डाउन करने हैं ना। मैं फोर वर्ड्स आपके सामने बोलूँगी, आपने जल्दी जल्दी राइट डाउन करते जाना है। फर्स्ट लिखें ओ, ओ, ओ। उसके बाद लिखें एम, एम, एम।
Q, Q. Small letters में लिखें और कैपिटल लेटर्स दोनों में लिख लें, चाहे स्मॉल लेटर्स में लिख लें, सिंपल। क्यू, क्यू के बाद लास्ट वर्ड लिखें आप पी, पी। मैं दोबारा एक दफ़ा बोल रही हूँ, ओ एम क्यू पी। लिख लिया सब बच्चों ने डिक्टेशन। इसके बाद आपका है वर्कबुक का काम, ठीक है। वर्कबुक का काम, ये आज आपकी डायरी भी है। वर्कबुक देखें, इसका पेज नंबर जो है 37, ये वाला पेज 37, ये आपने राइट डाउन करना है अपनी डायरी में। अच्छा, राइट डाउन कैसे करना है, ये लिखा हुआ है ना डी ई एन ड एन, जैसे ऊपर राइट डाउन किया है आपने इसी को फॉलो करते जाना है। इसके ऊपर भी इसी तरह लिखना है, इसके ऊपर भी, ठीक है। इसी तरह म एन, इसके नीचे आपने दोनों लाइंस पे इसी तरह राइट, राइट डाउन करना है। ब एग, ये जो इन्होंने ऊपर लिखा है आपने इसी को फॉलो करके ये दोनों लाइनें फिल करनी है। आगे circle the correct word and colour, ये पिक्चर दी है, इसमें से आपने देखना है करेक्ट वर्ड कौन सा है। ये किस चीज़ की पिक्चर है, क्या बना हुआ है, मैन, म एन। तो आपने देखना है अब ये कहाँ पे कौन सा वर्ड लिखा हुआ है। फर्स्ट क्या लिखा हुआ है, ल एग, लेग, ये कोई लेग बनी हुई है, नो। अब नेक्स्ट क्या है, म एन, मैन ही बने हुए हैं ना, मैन। आपने मैन को सर्कल कर देना है, ठीक है। क्या करना है, मैन को यूं सर्कल कर देना है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखें क्या बना हुआ है, ये डेन, डेन बनी हुई है ना ये। अब आपने देखना है किसका साउंड आ रहा है, ड ड ड एन। अब आपने देखना है यहाँ पे डेन का साउंड कहाँ पे है। फर्स्ट क्या है, ब एग, डी का साउंड आ रहा है, नो। सेकंड फ एन, ये भी नहीं है। लास्ट देखें ड एन, तो आप किसे सर्कल करेंगे, डेन को, ड एन। थर्ड पिक्चर देखें क्या बना हुआ है, ये, ये भी हमने बोर्ड पे किया भी है, पेन, फ एन, फ, किसकी आवाज़ आ रही है, ये फर्स्ट पे फ एन, आपने इसको यूं सर्कल कर देना है, ठीक है। समझ आ रही है ना सबको। अब लास्ट देखें, ये भी हमने किया है अभी, बैग, ब एग, ब ब, बी की, बी का साउंड आ रहा है ना, बी की आवाज़ आ रही है। सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, ड एड, बी की आवाज़ आ रही है, नो, ड एड, ब एग। तो क्या करेंगे आप, इसको सर्कल कर देंगे। समझ आई? आपने अपनी डायरी और असेसमेंट शीट कंप्लीट करनी है। इसके साथ ही हमारा आज का इंग्लिश का Lecture नंबर 19 कंप्लीट हुआ। जज़ाकल्लाह।